Hello guys, welcome to my S.Y Education for mission channel में स्वागत है गाइस। जैसा कि हम बोल चुके हैं कि डेली दो वीडियो आपको प्रोवाइड करेंगे तो बिल्कुल करेंगे। यहाँ पे देखेंगे हम मानववाद या व्यवहारवाद को लेकर के डिस्कस करने वाले हैं, हमारी टॉपिक है। तो यहाँ पे डिस्कस करने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि यदि आप न्यू हैं तो चैनल पे विजिट करने के लिए पहले चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि नोटिफिकेशन आसानी से आपको मिल जाएगी। फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियो रहेंगी। चलिए टॉपिक की तरफ डिस्कस करते हैं गाइस। तो यहाँ देखेंगे 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में जो है राज्य समाज एवं मानव का व्यवस्थित अध्ययन जो क्या था विश्वविद्यालय स्तर पर प्रारंभ हो गया था। और इस प्रकार के अध्ययन का जो है सामान्य प्रचलित नाम जो है सामाजिक विज्ञान था। आई होप कि दिस क्लियर हो गया होगा कि किंतु इस नाम में भ्रम उत्पन्न होता था। अतः सुविधा के लिए सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत आने वाले संपूर्ण विषयों के लिए व्यवहारवादी विज्ञान शब्द का प्रयोग किया जाने लगा। प्रारंभ में व्यवहारवादी विज्ञान के अंतर्गत मनोविज्ञान, मान-, मानव विज्ञान, समाजशास्त्र ही सम्मिलित थे, किंतु बाद में राजनीतिक विज्ञान, अर्थशास्त्र और शिक्षा, कानून तथा इतिहास विषय भी इसके अंतर्गत जो है व्यवहारवाद के अंतर्गत शामिल किया गया। उपागम राजनीतिक व्यवहारवादी उपागम और राजनीतिक तथ्यों की व्यवस्था और विश्लेषण का एक विशेष तरीका है जिसे कि द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात अमेरिका राजनीतिक शास्त्रियों द्वारा जो है विकसित किया गया। उपागम जो है राजनीति शास्त्र के संदर्भ में जो है अपना ध्यान मुख्यतः राजनीतिक व्यवहार पर केंद्रित करता है और इस बात का जो है प्रतिपादन करता है कि राजनीतिक गतिविधियों का वैज्ञानिक अध्ययन व्यक्तियों के राजनीतिक व्यवहार के आधार पर ही किया जाता है। देखेंगे कि व्यवहारवाद अनुभवात्मक और क्रियात्मक है। इसमें जो है व्यक्तिनिष्ठ मूल्यों और कल्पनाओं आदि के लिए जो है कोई स्थान नहीं है। व्यवहारवाद परंपरावादियों के नितांत विपरीत है तथा वह जो राजनीतिक विज्ञान को राज्य के कानून व दार्शनिक सीमाओं में जो है बांधे रखने की तैयारी में नहीं है। व्यवहारवाद के अकॉर्डिंग देखेंगे राज्य के बाहर सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्रों की भी जो संस्थाएँ और सत्ता है तथा सबको प्रेरित करने वाला जो है मानवीय व्यवहार है उसका अध्ययन अधिक आवश्यक है, महत्वपूर्ण है गाइस। तो देखेंगे व्यवहारवाद का प्रेरणा डेविस ईस्टन को जो जाता है गाइस, इसको बिल्कुल लर्न रखेंगे। तो डेविड है माना जाता है। इनके अनुसार व्यवहारवाद वास्तविक व्यक्तियों पर अपना जो है समस्त अध्ययन केंद्रित करता है। व्यवहारवादी की अध्ययन की इकाई मानव का ऐसा व्यवहार है जिसका प्रत्येक व्यक्ति द्वारा पर्यवेक्षण, मापन और सत्यापन किया जा सकता है। व्यवहारवाद जो है राजनीतिक व्यवहार के अध्ययन से जो है राजनीति की संरचनाओं तथा प्रतिक्रियाओं आदि के बारे में वैज्ञानिक व्याख्याएँ विकसित करना चाहता है गाइस। तो ये रहा व्यवहारवाद की मीनिंग क्या है उसके बारे में जानेंगे। तो वैसे व्यवहारवाद से रिलेटेड कई क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा चुके हैं ugc net के कि मानववादी विचारधारा अनुशासन जो है आत्म अनुशासन पर बल देता है। मानवीय व्यवहारवाद या मानव मानववाद या व्यवहारवाद, ठीक है। मानववाद की जो है तत्व मीमांसा में जो है मानव को मुख्य माना गया है और इसमें मानववाद में मनुष्य को दृष्टि का सबसे सुंदर जीवन, सॉरी गाइस, सृष्टि का सबसे सुंदर जीवन माना गया है। मानववाद में जो है प्रत्यक्ष ज्ञान को तर्क की कसौटी कसकर स्वीकार करते हैं। मानववाद परलोकवाद के विरुद्ध है। इन बिंदु में मानव होता है और भौतिक जगत। देखेंगे मानववाद के जीवन में सत शिवम एवं सुंदरम के तत्व विराजमान है। तीन आधार हैं, शांति, प्रगति और जो है जनतंत्र है। गाइस देखेंगे द्वितीय विश्व युद्ध के बाद राजनीतिक विश्लेषकों ने जो है राजनीतिक शास्त्र को व्यक्तिगत मूल्यों के अंतर्गत जो है यहाँ पे विवरणों, कल्पनाओं के भंवर जाल से जो है बाहर निकालकर उसे अनुभववादी तथा क्रियात्मक बनाने के लिए जो है जो प्रयास किए हैं उन्हें ही व्यवहारवादी आंदोलन कहा जाता है। दूसरे शब्दों में कहा जा सकता है कि यह जो है एक ऐसा आंदोलन है जिनका उद्देश्य जो है राजनीतिक अध्ययन को आधुनिक मनोविज्ञान, समाज, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र में जो है विकसित सिद्धांतों, पद्धतियों तथा खोजों व दृष्टिकोण के अधिक निकट लाना, राजनीतिक विज्ञान के अनुभविक तत्वों को अधिक वैज्ञानिक बनाना है। डेविड ईस्टन ने जो है इस बौद्धिक प्रवृत्ति तथा तथ्यात्मक शैक्षणिक आंदोलन कहा है। व्यवहारवाद एक ऐसा समग्र का क्रांति है जो राजनीतिक शास्त्र को तथा इसकी अन्य शाखाओं को व्यवहारवादी चश्मे से देखती है। व्यवहारवाद से मिलते जुलते शब्दों का आचरण यह कार्य क्रिया आदि व्यवहारवाद नहीं कहा जा सकता है। गाइस देखेंगे मानवीय यानी व्यवहारवादी शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य क्या है कि मूल्यों का जो है विकास करना, समस्याओं के प्रति संवेदनशील रहना, क्षमताओं का जो है विकास करना। अब इसके जो है करिकुलम क्या है तो मानवीय विषय है, प्राकृतिक नेचुरल विषय है और सामाजिक विषय है गाइस। और यहाँ पे देखेंगे व्यवहारवाद तथा व्यवहारिकतावाद को भी मानव बिल्कुल सम्मान समझ लिया जाता है। व्यवहारिकतावाद एक मनोविज्ञान की अवधारणा है जिसमें जो है उन्नीस सौ बहुत ही महत्वपूर्ण है गाइस, जो है कहीं नहीं मिलेगा कि 1925 की श्रवण वाटसन ने जो है मानव व्यवहारवाद की शारीरिक भौतिक व्याख्या करने के लिए किया था। इसका उद्देश्य है कि प्रयोजनों, भावनाओं और इच्छाओं के विचारों के आधार पर शोध सामग्री एकत्रित करना था और यह एक मनोस्थिति का परिचायक था। और इनके द्वारा प्रयोगशाला में जो है मानव के व्यवहार की परीक्षा होती है। व्यवहारवादी वादियों के लिए सिद्ध किया गया है कि व्यक्ति का व्यवहार पर्यावरण से उसी प्रकार होता है। गाइस यहाँ पे ये रहा इसकी मीनिंग, आप देख रहे हैं, आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट मार के पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये रहा वीडियो को इसकी पोज करके आप करेंगे। इसके डेफिनेशन के बारे में जान जाते हैं। व्यवहारवाद का अर्थ को अच्छी तरह समझने के बाद विभिन्न देखेंगे डेविन टूरमैन के अनुसार, टू मैन के अनुसार व्यवहारवादी उपागम से अभिप्राय है कि अनुसंधान व्यवस्थित हो तथा उसका प्रमुख आग्रह अनाभविक प्रणालियों के प्रयोग पर ही होना चाहिए। और इसको देखेंगे, इनका भी महत्वपूर्ण है। डेविन ईस्टन के अनुसार व्यवहारवादी शोध वास्तविक व्यक्ति पर अपना जो है समस्त ध्यान केंद्रित करता है। आगे चलते हैं। इस व्यवहारवाद को जो है ऐसे उपागम है जिनका उद्देश्य राजनीतिक जीवन के अनुभविक पक्ष को प्राणियों एवं सिद्धांतों की कसौटी के द्वारा स्पष्ट करता है। आधुनिक अनुभविक विज्ञान की आधुनिक जो है अधिनियमों और अभिनियमों और अभिग्रहों द्वारा को पूरा करती है। इन जो है अभिग्रह को पूरा करने के लिए वैज्ञानिक बनने का एक प्रत्यक्ष मात्र इस जो है अर्थ में उनकी गणना हम अनुभविक जो है विज्ञानों में करते हैं। अब इनके क्षेत्र क्या है गाइस, तो क्षेत्र भी जान जाते हैं, तो इसके क्षेत्र भी विकासशील अवधारणा है। इसका क्षेत्र जो है बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहा है, कोई भी ऐसा क्षेत्र नहीं है जो व्यवहारवाद के अंतर्गत न आ सके। आज बहुपद्धति विज्ञान व्यवस्था विश्लेषण, प्रकार्यवादी उपागम, समाजशास्त्री उपागम आदि ने जो है इसके जो है वास्तविक स्वरूप में परिवर्तन कर दिया। इसलिए कार्यवाद को जैसे का व्यवहारवाद जो है अपने हिसाब से जैसे कार्य को विकसित करता है। बहुत सारे व्यवहारवाद के अध्ययन क्षेत्र के विषय के बारे में जानेंगे, वो भी यहाँ पे देख सकते हैं हिस उलाइट के द्वारा। ठीक है, तुलनात्मक राजनीतिक, मतदान व्यवहार, नीति, नीतियाँ मूल्य, राजनीतिक सिद्धांत का उपागम और जो है संकल्प शक्ति प्रक्रिया निर्णय और मनुष्य इसमें क्या करेगा कि बदलाव करता रहता है। बहुत सारे यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा है नवीन उपकरण तथा प्रति प्रविधियाँ और छोटे समूहों व संगठनों का जो है व्यक्ति तथा संश्लिष्ट रूप है। क्रिया व प्रक्रिया की विधियाँ हैं, व्यक्तियों के आपसी संबंध, व्यवहारवाद की उत्पत्ति व विकास। यह बात सत्य है कि व्यवहारवाद जो है विकसित अवस्था के रूप में है और यह एक आधुनिक अवधारणा है, लेकिन इसके अंश जो है प्राचीन काल में ही देखा जा सकता है और प्राचीन काल से ही राजव्यवस्था और शासन दोनों ही सीमित है। अर्थों में व्यवहारवादी रहे और मानव जो है मानव के व्यवहार को देखकर ही काम करते रहे। प्लेटो, अरस्तु, मैकमिलियन, हॉब्स, लॉक, रूसो आदि अनेक जो है पॉलिटिकल्स विचारकों जो है जो मानव व्यवहार का अवलोकन अवश्य किया है। जॉन लॉक को जो है गाइस ये बिल्कुल याद रखेंगे सारे, ये लोग क्या हैं, फिलोसफर हैं और जॉन लॉक को व्यवहारवाद का आधुनिक संस्थापक माना जाता है और इनकी उत्तरदायी जो है लोकतंत्र की अवधारणा अनुभववादी दृष्टिकोण पर आधारित है।
बहुलवादी विचारधारा इनकी जो है गति प्रदान की है। इनको जो है विकसित करने में वाल्ट वेज हार्ट, जेम्स ब्राइस और लोवेल आदि हैं। ठीक है, यही महत्वपूर्ण टाइप टॉपिक है जो कि आप PGT में भी पूछे जाते हैं। महत्वपूर्ण योगदान दिया गया है कार्ल मार्क्स और मैक्स वेबर, दुर्खीम आदि के विचारकों को जो है गति प्रदान की गई है। यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण है कि 1908 में जो है ग्राहम वालास ने जो है अपनी पुस्तक ह्यूमन नेचर इन पॉलिटीज़ में लिखा है कि आर्थर एफ बेंटले ने जो है द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट में व्यवहारवाद की घोषणा किया है। ठीक है, आई होप कि आप देख लेंगे पूरा। आते हैं स्क्रीनशॉट मार करके, ये सारा रहा। इसके कारण क्या है, व्यवहारवाद के उदय के कारण क्या है, मानववाद कहिए या व्यवहारवाद, परंपरावादी राजनीतिक सिद्धांत द्वितीय विश्व युद्ध पर जो है बदली हुई राजनीतिक परिस्थितियों की व्याख्या करने में असफल रहा। परंपरागत राजनीतिक सिद्धांतों के जो है दोनों तथा सैद्धांतिक कठोरता ने जो है राजनीतिक सिद्धांतकारों के असंतोष की भावना को जन्म दिया। इसी कारण इन्हीं तथ्यों की खोज की व्यवहारवादी क्रांति की नींव पड़ी। द्वितीय विश्व युद्ध के बारे में जानेंगे। इस समय द्वितीय विश्व युद्ध तत्कालीन आवश्यकताओं ने राजनीतिक विज्ञान की नई चुनौतियों को पेश की है। यूरोपियन विद्वानों का योगदान इसमें रहा। और आई होप कि आपका पता होगा कि यूरोपियन विद्वान कौन-कौन से थे, तो अगस्ट कॉम्टे, दुर्खीम, मार्क्स थे। ये सारे व्यवहारवाद के लिए जो है परिस्थिति के अनुकूल परिस्थितियाँ पैदा की। अगस्ट कॉम्ट जो है अनुभवकारी पद्धतियों को विकसित किया गाइस, तो ये रहा। और दुर्खीम ने भी राजनीतिक व्यवस्थाओं, संरचनात्मक, क्रियात्मक दृष्टिकोणों की भी व्याख्या की। आगे देखते हैं सामाजिक विज्ञान का भी प्रभाव, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र और मनोविज्ञान बिल्कुल सेट कर लेंगे। ये रहा, स्क्रीनशॉट मारेंगे। भूगोल इतिहास है, इसके क्षेत्र में क्रांति बहुत ही पहले आ चुकी थी। और देखेंगे राजनीतिक संस्थाओं की स्थापना 1903 में जो है अमेरिका पॉलिटिकल साइंस एसोसिएशन की जो है स्थापना के साथ ही राजनीतिक शास्त्र में व्यवहारवादी शोध कार्य शुरू हो गए। इसके साथ ही सोशल साइंस रिसर्च काउंसिल ने जो है व्यवहारवाद का विकास करने में अपनाया महत्वपूर्ण योगदान रहा। 1940 में सेंट्रल आप जो है एडवांस्ड स्टडीज़ की स्थापना भी व्यवहारवाद के प्रोत्साहन से ही मिला था। देखेंगे इसकी जो है आधारभूत मान्यताएँ क्या है, तो यहाँ पर हैं, आप इनको देखेंगे। व्यवहारवाद के चार जो आधारभूत जो है सिद्धांत है, इसमें अध्ययन की इकाई छोटी होनी चाहिए, अध्ययन में वैज्ञानिक विधि का प्रयोग किया जाना चाहिए। आप पढ़ लेंगे, इसमें देखेंगे। अं-, अंतर अनुशासनीय अध्ययन पर बल, राजनीतिक शास्त्र को एक स्वतंत्र विषय बनाया जा सकता है। विशेषता के बारे में जानेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण विशेषता है इसकी। यहाँ पे इसकी आठ विशेषताएं हैं गाइस। नियमितताएं, सत्यापन और जो है तकनीकी प्रविधियाँ, परिमाणीकरण जो है, मूल्य क्रमबद्धता और जो है व्यवस्थीकरण, विशुद्धि विज्ञान, एकीकरण समायोजन यानी रेगुलेटीज, वेरिफिकेशन, टेक्निक्स, क्वालिफिकेशंस और वैल्यू जो है सिस्टमेटाइज, प्योर साइंस, इंटीग्रेशन। तो ये रहा गाइस, आई होप कि क्लियर हो रहा होगा क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखते हैं, यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट करेंगे, पीडीएफ हम टेलीग्राम पे डाल देंगे। इसकी सीमाएं, लिमिटेशन क्या होती है, इस दृष्टिकोण से निसंदेह महत्वपूर्ण दृष्टिकोण से इन्हें जो है राजनीतिक शास्त्र के क्षेत्र में प्रकृति में जो है क्रांतिकारी परिवर्तन ला दिया है। इन्होंने इसमें देखेंगे राजनीतिक पॉलिटिकल बिहेवियर के अध्ययन स्टडी के द्वारा जो है राजनीतिक शास्त्र को एक नई दिशा दी है, लेकिन फिर भी यह दृष्टिकोण कई दुर्बलताओं का जो है शिकार है। इनकी जो है अपनी कुछ सीमाएं हैं। इनकी सीमाओं में जो है हिल्स, यूलाउस, मलफोल्ड, सिवली, स्टीनफन, यल, बासबी आदि विद्वानों ने जो है इसमें जो है शामिल हैं। मूल्य निरपेक्षता की सीमाएं देखेंगे यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट है कि नीति निर्माण के क्षेत्र में व्यवहारवाद का प्रयोग, व्यवहारवाद के संबंध में केवल प्रयोग, सामाजिक समसामयिकी राजनीतिक समस्याओं की व्याख्या करने में जो है इनका योगदान रहा। व्यवहारवादी व्यक्ति के राजनीतिक व्यवहार की व्याख्या करना। अब देखेंगे आलोचना किया गया है, तो ये आलोचना भी आप देख सकते हैं, ठीक है, क्या है ये रहा है आज की टॉपिक, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो मिलेगी बाद में आपकी। Thanks for watching, God bless.